तो दोस्तों, आज जून की 10 तारीख है और गर्मी ज़ोरों पर है लगभग सभी एरिया में। हालांकि बहुत जल्द जो मानसून टाइम है वो भी स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन ह्यूमिडिटी भी अब साथ के साथ बढ़ने लगती है। मतलब जब ह्यूमिडिटी बढ़ती है तो वो ऐसा मौसम रहता है जब आप पौधों की कटिंग लगा सकते हैं। पौधों की कटिंग को ह्यूमिडिटी पसंद रहती है, हाई ह्यूमिडिटी है। लेकिन आज का जो ये वीडियो है ये कटिंग प्रोपगेशन को ना लेकर आज का जो ये वीडियो है ये कुछ ऐसे पौधों पर जो रफ टफ पौधे हैं, जो हार्डी पौधे हैं, केवल एक ही बार आपको nursery से लाने पड़ेंगे, दूसरी बार कभी नहीं लाने पड़ेंगे। एक बार आप लेकर आएंगे उनको आसानी से आप लगा सकते हैं, बहुत सी ईजिली वो ग्रो कर जाएंगे, रफ टफ रहेंगे। सर्दी से गर्मी, गर्मी से सर्दी वो ईजिली ग्रो करते रहेंगे। थोड़ा बहुत लीफ फॉल होगा सर्दी के मौसम में, लेकिन गर्मी आते ही फिर से चलने लगेंगे। तो ऐसे ही पौधे शेयर करूंगा, किस तरह से उनकी प्रोपगेशन की जाती है वो भी बताऊंगा। इसी वजह से मैंने आपको बताया कि अब जब ह्यूमिडिटी हाई रहती है तो ऐसे पौधों की प्रोपगेशन भी करना आसान रहता है। कहाँ पर प्लेसमेंट करनी है वो भी बताऊंगा। और सबसे बड़ी बात, ये सारे पौधे इजी टू ग्रो रहेंगे, एक बिगिनर भी इनको बहुत आसानी से लगा पाएगा। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं बहुत खूबसूरत से इस पत्तियों वाले पौधे के साथ, ऑर्नामेंटल प्लांट। ये जो आप देख रहे हैं ये सिंगोनियम का पौधा है। सिंगोनियम दूर से देखने में कुछ कुछ कलेडियम की तरह भी दिखाई देता है, कुछ इसकी वैरायटीज़ ऐसी रहती हैं जो बिल्कुल कलेडियम की लुक देती हैं। तो इस तरह से देखिए इसमें बड़ी लीव्स, ये जो आप देख रहे हैं ये बड़ी लीव्स वाला पैटर्न है, ये जो आप देख रहे हैं इसी में टाइप में ये छोटी लीव्स वाला वैरायटी है। तो बहुत सी वैरायटीज़ रहती हैं, ये पिंक वैरायटी है, डिफरेंट डिफरेंट बहुत सी वैरायटीज़ रहती हैं। पांच वैरायटीज़ मेरे पास भी हैं। क्या रहता है, इसको सेमी शेड पसंद रहता है, बहुत ईजी टू ग्रो है, पानी और मिट्टी में दोनों तरह से चल जाता है। और इस तरह से देखिए इनके अंदर जो है वो एरियल रूट्स या सेकेंडरी रूट्स निकल कर आती हैं। तो इस चीज़ से इनकी जो प्रोपगेशन है वो की जाती है। डायरेक्ट आप इसकी जो कटिंग काट कर मिट्टी में दबा दीजिए या फिर पानी में लगा दीजिए, सेमी शेड में रख दीजिए एक बार पानी देकर, तो अच्छे से ग्रो कर जाएगी। नंबर दो पर है मेरी लिस्ट में, ये देखिएगा, ये आ, फाइकस की वैरायटी है, रबर प्लांट इसको बोलते हैं। लेकिन क्या है कि रबर प्लांट में बहुत सी वैरायटीज़ रहती हैं। ये वेरीगेटेड वाली वैरायटी है, ग्रीन, ब्लैक, इस तरह से बहुत सी वैरायटीज़ रहती हैं। इसको रूबी रबर प्लांट बोलते हैं। एक जो चीज़ मैंने कई बार नोटिस की है वो क्या होता है कि nursery वाले अक्सर आपको जो है वो रबर प्लांट की बजाय बेनियन ट्री दे देते हैं। बेनियन ट्री में क्या रहता है, बेनियन ट्री में एक इसकी गोल्डन या वेरीगेटेड वैरायटी रहती है, वो देखने में कुछ कुछ रबर प्लांट की तरह ही दिखाई देती है। तो rubber plant indoor air purifier plant की लिस्ट में आता है, बहुत सख्त जान रहता है, कटिंग से प्रोपगेट आसानी से कर जाता है, खासतौर पर मानसून के सीज़न में। मेन डिफरेंस क्या है ये देखिएगा, इसकी लीव्स को आप देखिए, यहाँ पर आपको लाइनिंग नहीं दिखाई देगी। और जब आप इस तरह से देखते हैं बरगद के पेड़ के अंदर, तो यहाँ पर इसके अंदर क्या है, इस तरह से लाइंस दिखाई देती हैं। तो इससे बहुत ईजिली जो पहचान हो जाती है, आप पहचान करके लीजिएगा। सेमी शेड इन पौधों को पसंद रहता है, सेमी शेड में रखिएगा। इंडोर हालांकि ये ग्रो कर जाते हैं, लेकिन इंडोर में क्या है, कई बार जो ग्रोथ है वो स्लो निकल कर आती है। तो इस तरह से इसको आप लगा सकते हैं। अभी के मौसम में थोड़ा दिन रुक के भी आप लगा लीजिएगा तो कटिंग से प्रोपगेट ये कर जाएगा और लगभग nursery पर हंड्रेड हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में आपको मिल भी जाएगा छोटा पौधा।
तीसरा नंबर मैंने दिया है इस तरह से ये शफलेरा का प्लांट है। शफलेरा में वेरीगेटेड ग्रीन दोनों तरह की वैरायटीज़ रहती हैं। तो आप गमलों में ग्रो करते हैं, वेरीगेटेड की तरफ देख लीजिएगा। अगर आप बॉन्साई के शौकीन हैं, हालांकि वेरीगेटेड का भी बन जाएगा, लेकिन उसके लिए इस तरह से ग्रीन वैरायटीज़ भी अच्छी रहती हैं। इसमें डवार्फ वैरायटी भी आती है बॉन्साई के लिए पर्टिकुलर। तो डवार्फ में क्या है, हाइब्रिड वैरायटीज़ में जो लीफ का साइज़ है छोटा रहता है, इसमें जो लीफ का साइज़ है थोड़ा बड़ा रहता है। एरियल रूट्स इसमें भी निकल कर आती हैं। सेकेंडरी रूट्स बरसात के मौसम में तेज़ी से आती हैं और कटिंग से प्रोपोगेट कर जाता है। सेमी शेड इनको भी पसंद रहता है, गमलों में जब रहते हैं थोड़ा सेमी शेड देना बेहतर रहता है। बहुत तेज़ धूप में क्या होता है कि कई बार पत्तियां जो हैं वो झुलसने लगती हैं, तो ये प्रॉब्लम आती है। इसी के साथ में अगला पौधा ये देखिएगा, इसको भी आप बिल्कुल ग्रो कर सकते हैं। थोड़ा सा ये हल्का सा कह सकता हूँ कि ऐसा पौधा है जो सेंसिटिव भी है, लेकिन अगर आप इसकी एक बार देखभाल समझ जाएंगे तो बहुत सख्त जान पौधा है। ये इक्सोरा का पौधा है, इसको कुछ दोस्त रुकमनी के नाम से भी जानते हैं कि ये फ्लावरिंग प्लांट की कैटेगरी में आता है। जो पहले तीन पौधे शेयर किए वो ऑर्नामेंटल प्लांट्स थे। तो ये क्या है, इसमें लगातार इस तरह से कलियां बनती हैं, गुच्छों में फूल देता है। एक जो प्रॉब्लम रहती है वो रहती है इसमें येलो लीव्स की। अब येलो लीव्स की ट्रीटमेंट हालांकि मैंने प्रॉपर जो है वो अपनी वीडियोस ऑलरेडी आपके साथ शेयर की है। तो मेरा ये पुराना प्लांट है, लगभग इसको तीन से चार साल हो चुके हैं मेरे पास। सर्दी के मौसम में पूरी तरह से इसकी पत्तियां गिर जाती हैं, पौधा ऐसा लगता है जैसे सूख जाएगा, लेकिन फिर से गर्मी के मौसम में जो ग्रोथ है वो स्टार्ट हो जाती है। हाफ डे सनलाइट तक दीजिएगा, बहुत तेज़ धूप की इसको रिक्वायरमेंट नहीं रहती, हाफ डे सनलाइट जो है वो सफिशेंट रहती है। नेक्स्ट बहुत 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 खूबसूरत सी ऑप्शन में आ जाता है और सख्त जान पौधों में ये चाइनीज़ फाइकस इसको बोल देते हैं। अब इसमें क्या फ़र्क है, थोड़ा सा इसकी जो लीव्स हैं इस तरह से देखिए ओवल शेप रहती हैं, आइलैंड के नाम से भी कुछ इसको शायद जान लेंगे, लेकिन ये थोड़ा सा आइलैंड से थोड़ा सा डिफरेंट रहता है। तो माइक्रोकार्पा भी कुछ इसको बोल देते हैं। ये देखिएगा इस तरह से, आपको जो इसका नाम पता हो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चाइनीज़ का रीज़न रहता है इसकी पत्तियां थोड़ी सी ओवल शेप रहती हैं। और ये देखिएगा ये मेरा लगभग दो साल पुराना पौधा है, आपको इस तरह से दिखाता हूँ। nursery से मैं छोटा सा प्लांट लेकर आया था, अभी इसकी जो शेप है वो डेवलप होने लगी है इस तरह से। तो इन पौधों में भी जो एरियल रूट्स हैं वो निकल कर आएंगी अभी, लेकिन अभी इसमें जो एरियल रूट्स हैं वो डेवलप नहीं हुई। इनमें एक खासियत रहती है, पौधे ऊपर की साइड में इस तरह से गोल गोल जो अपनी रूट्स हैं वो जो है वो डेवलप करते हैं। इस तरह के जो ऑर्नामेंटल प्लांट्स रहते हैं इनको थोड़ा थोड़ा सा जो मॉइस्चर है वो पसंद रहता है और हल्की सी नमी दीजिएगा, साथ के साथ जो है वो सेमी शेड में प्लेस कीजिए। ज़्यादा पानी से कई बार इनके ऊपर क्या है इस तरह से देखिए ये समस्या निकल कर आती है। ये क्या है, ये स्केल का अटैक हुआ है इन पौधों में। तो स्केल का अटैक या तो इस तरह की पत्तियां आप रिमूव कर दीजिए, पौधे में से दूर गिरा दीजिए, नहीं तो पौधे पर क्या है इसको आपको क्लीन करना पड़ेगा किसी टूथब्रश की मदद से, तो उस तरह से ये जो है वो क्लीन हो जाएगा।
अगला सख्त जान पौधों में से बहुत खास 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 पौधों में से आ जाता है। ये एग्लोनिमा की वैरायटीज़, एग्लोनिमा में बहुत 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 सी वैरायटीज़ हैं। तो आपकी पर्सनल चॉइस आप कौन सी वैरायटी को ग्रो करना चाहते हैं। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा ये जो वैरायटी रहती है बहुत हार्डी रहती है, सर्दी गर्मी दोनों तरह से चल जाती है, टॉलरेट कर जाती है सर्दी का मौसम भी। तो इसको स्नो वाइट बोलते हैं, ये स्नो वाइट के नाम से मिल जाती है। नीचे से इसके जो बेबी प्लांट्स हैं वो निकल कर आते हैं। देखिए इस तरह से कुछ, हालांकि आप इसकी कटिंग भी लगा सकते हैं मल्टीप्लाई करने के लिए, लेकिन बेबी प्लांट से जो है वो प्रोपोगेट भी किया जा सकता है। तो दोनों ऑप्शन रहती हैं। पानी कम चाहिए होता है इस पौधे को, सेमी शेड में रखिए, जहाँ पर ब्राइट लाइट रहे वहाँ पर भी अच्छे से चलता रहेगा। अगला खूबसूरत सा पौधा है ये ट्री फिलोडेंड्रॉन या स्प्लिट लीफ फिलोडेंड्रॉन इसको बोलते हैं। क्या है कि इसमें बहुत सी वैरायटीज़ रहती हैं, डिफरेंट डिफरेंट रहती हैं। सेमी शेड इनको पसंद रहता है। इनमें क्या है कि इनमें ये इस तरह से सेकेंडरी रूट्स निकल कर आती हैं, तो कटिंग प्रोपोगेशन इनकी भी आसान रहती है। जहाँ से ये बड़ी बड़ी सी रूट्स निकल कर आए हैं वहाँ से इनको कट करके दोबारा से लगा लीजिए, एक से कई पौधे बहुत जल्द से तैयार हो जाएंगे। तो इस तरह से पेड़ की तरह जो है वो डेवलप करता है, इसलिए इसको ट्री फिलोडेंड्रॉन जो है वो बोला जाता है। सुबह की दो तीन घंटे की धूप में रखिएगा, वहाँ पर ये अच्छे से ग्रो करेंगे। साथ के साथ एरोकेरिया की ऑप्शन जो है वो बहुत ख़ास रहती है। एरोकेरिया थोड़ा सा आजकल nursery पर जो है वो थोड़ा कॉस्टली मिलता है, लेकिन बहुत हार्डी रहता है। गमले मिट्टी में दोनों तरह से चल जाता है। गमले में लगा लीजिए, ज़मीन में लगा लीजिए, बाउंड्री वॉल पर बहुत सुंदर सा दिखाई देता है, बहुत बड़े पेड़ में कन्वर्ट हो जाता है। तो इनको भी क्या है, थोड़ी सी कम नमी चाहिए होती है, बहुत ज़्यादा पानी से इनमें लीव्स जो हैं वो येलो होने लगती हैं, गिरने लगती हैं। थोड़ा सेमी शेड रखिएगा, जहाँ पर ब्राइट लाइट रहे, अच्छी रोशनी रहे, वहाँ पर अच्छे से ग्रो करेगा। बहुत ज़्यादा ज़्यादा तेज़ धूप में इसमें क्या है कि सनबर्न की समस्या आती है, इनकी जो पत्ती हैं वो झुलस जाती है। और इस वीडियो के लास्ट में जो आज की इस वीडियो के इस लास्ट पौधे को शेयर कर रहा हूँ, ये थूजा मोरपंखी का पौधा है। ये मेरा मोरपंखी का पौधा है। मोरपंखी का ये पौधा मेरे पास पिछले दो तीन साल से है। मोरपंखी बहुत सख्त जान रहता है, गोल्डन और ग्रीन दोनों तरह की वैरायटीज़ में मिल जाता है। ये जो आप देख रहे हैं ये इसकी गोल्डन वाली वैरायटी है, थोड़ा सा गोल्डनिश कलर आपको नजर आएगा। एक इसमें ग्रीन रहती है, थोड़ी डार्क कलर में रहती है, तो आसानी से ग्रो करता है। बस एक समस्या रहती है कि इसकी रोटेशन ज़रूर करनी पड़ती है, नहीं तो क्या होता है जिस तरफ इसको धूप नहीं लगेगी वहाँ पर इसकी पत्तियाँ जो हैं वो पीली पड़ने लगेंगी, गिरने लगेंगी। हल्का मॉइस्चर दीजिएगा, मॉइस्चर पसंद रहता है, हल्का मॉइस्चर, ज़्यादा पानी से भी पत्तियाँ पीली होंगी, पौधा मरने लगता है। कटिंग प्रोपेगेशन इनकी भी आप मानसून के टाइम में कीजिए तो आपको रिजल्ट मिल जाएगा, अदरवाइज़ थोड़ा सा रिजल्ट मिलना थोड़ा मुश्किल रहता है, टफ रिजल्ट मिलता है। हालांकि इसके ऊपर बीज भी बनते हैं, बीजों से भी इसको जो है वो ग्रो कर लिया जाता है। इसी तरह से दोस्तों और भी बहुत सी वैरायटीज़ रहती हैं इंडोर आउटडोर में, जो बहुत अच्छे से बहुत तेज़ धूप को भी टॉलरेट कर जाती हैं, कुछ सेमी शेड को टॉलरेट कर जाती हैं। आउटडोर में ऐसी बहुत सी लीफी वैरायटी हैं जो तेज़ धूप को पसंद करती हैं। जैसे ये देखिएगा, ये जो आप देख रहे हैं ये फरकेरिया का प्लांट है, इसको तेज़ धूप पसंद रहती है, धूप में ही अच्छे से ग्रो करता है।
तो इस तरह की बहुत वैरायटीज़ हैं जो मेरा मन है कि पार्ट टू में आपके साथ शेयर करूँ, इसकी अगली वीडियो में शेयर करूँ। पाम की बहुत सी वैरायटीज़ आती हैं जो कुछ सन लविंग रहती हैं। तो ये जो आप देख रहे हैं ये मेरा साइकस पाम है। साइकस पाम में क्या रहता है, जब इसको आप, अभी मैंने इसको ऊपर की तरफ से जो है वो बांध दिया है, टाई किया है, क्योंकि इसकी साल में केवल एक ही बार जो नई पत्तियाँ हैं वो निकल कर आती हैं। एक से दो बार कह लीजिए, कभी कभार कुछ केसेस में दो बार भी निकल आती हैं, लेकिन मोस्टली एक ही बार निकल कर आती हैं। तो क्या है, अभी इसको मैंने टाई किया, इसकी लीव्स जो हैं वो साइड से कुछ कांटेदार रहती हैं, चुभती हैं, तो मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम आती थी, इसलिए मैंने इसको बांध दिया। और लंबे समय तक इसकी रिपोर्टिंग की रिक्वायरमेंट नहीं रहती, इसकी साइड से जो कह लीजिए बेबी प्लांट्स हैं वो भी निकल कर आते हैं। तो धूप के लिए पौधा बहुत ख़ास रहता है, गार्डन डेकोरेशन के लिए चल जाता है, ज़मीन में लगाने पर अच्छे से ग्रो भी करता है, गमले में भी एक बॉन्साई भी बन जाता है। तो ऐसे ही कुछ पौधों के साथ पार्ट टू में मिलूंगा। आज की इस वीडियो में इतना ही, जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.